Hello everyone, welcome to this YouTube channel Learn Till Life. इस वीडियो में NCERT Class 9 के मैथमेटिक्स का exercise 2.1 का Question Number 1 का Solution देखेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। क्वेश्चन आपके सामने है exercise 2.1 का Question Number 1। क्वेश्चन कह रहा है which of the following expression are polynomials in one variable and which are not, state reason for your answer. तो यहाँ पे क्वेश्चन लिखे हुए हैं और पूछा जा रहा है कि इसमें से कौन सा जो एक्सप्रेशन है वो पॉलिनोमियल इन वन वेरिएबल है, यानी कि एक चर वाला पॉलिनोमियल यानी कि बहुपद है या नहीं, और कौन सा नहीं है। अगर है तो इसके पीछे रीजन बताना है और नहीं है तो भी रीजन बताना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला एक्सप्रेशन दिया गया है four x square minus three x plus seven. तो देखिए इसके पहले हम लोग इंट्रोडक्शन वाला पार्ट देखे थे, अगर आप वो नहीं देखे तो जाके देख लीजिए, फिर आपको ये सारा पॉइंट ऐसे ही इजीली क्लियर हो जाएगा और आप आसानी से आंसर भी दे पाएंगे। और नहीं देखे हैं तो देख लीजिए, और देखें तो चलिए इसका हम लोग Solution देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमें देखना है कि पॉलिनोमियल जो है वो वन वेरिएबल में है या नहीं। तो वेरिएबल चेक करेंगे। वेरिएबल क्या होता है, जो यहाँ पे अल्फ़ाबेट वाला पार्ट होता है, जैसे यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे भी एक्स है, तो सिर्फ इसमें एक ही वेरिएबल दिख रहा है, तो इसलिए क्या हो जाएगा, वन वेरिएबल वाला पॉलिनोमियल हो जाएगा। तो हम लोग डायरेक्ट लिखेंगे कि it is, क्या लिखेंगे, it is polynomial in, it is polynomial in one variable, one variable, और वेरिएबल जो भी है वो हम लोग लिख लेंगे। तो वेरिएबल क्या है, एक्स है। इसी तरह सेकंड यहाँ पे दिया गया, तो सेकंड का हम लोग चेक करेंगे। तो सेकंड में भी आप देख पा रहे होंगे कि सिर्फ वाई ही एक वेरिएबल है, तो ये इस ये भी क्या हो जाएगा, एक पॉलिनोमियल हो जाएगा वन वेरिएबल का। तो इसका भी लिखेंगे it is polynomial in one variable, और जो भी वेरिएबल है तो इसका वेरिएबल क्या हो जाएगा, वाई हो जाएगा, क्योंकि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे वेरिएबल के जगह पे क्या है तो वाई है, तो इसलिए हम लोग वाई लिख लेंगे। तो ये फर्स्ट और सेकंड हो गया क्वेश्चन 1 का। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट दिया गया है three root under t plus t root under two. क्या दिया गया, three root under t plus t root under two. इसको बताना है कि क्या यह पॉलिनोमियल है, वो भी वन वेरिएबल का या नहीं। तो जब हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे देखिए जो टी का पावर आप लोग देख रहे होंगे, तो जो टी दिया गया यानी कि जो वेरिएबल दिया गया वो रूट अंडर के अंदर दिया गया, यानी कि रूट में दिया गया। जब हम लोग रूट को ब्रेक करते हैं तो पावर कैसे हो जाएगा, वन अपन टू हो जाएगा, ठीक है। रूट का पावर जब रूट हटता है तो पावर वन अपन टू हो जाता है। लेकिन एक चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि जब अगर पावर होल नंबर में हो तभी वो पॉलिनोमियल होगा, ठीक है। जब होल नंबर में हो तभी वो पॉलिनोमियल वन वेरिएबल का होगा, अदरवाइज नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे होल नंबर तो है नहीं। होल नंबर क्या होता है, तो होल नंबर वो होता है कि नेचु-, जो भी नेचुरल नंबर होते हैं, ठीक है। नेचुरल नंबर जो होता है उसमें अगर हम लोग जीरो को ऐड कर देते हैं डेट is whole number, तो वो होल नंबर हो जाता है। तो यहाँ पे तो वन अपन टू दिया गया है जो कि होल नंबर नहीं है। तो यहाँ पे हम लोग क्लियरली देख रहे होंगे, यहाँ पे क्या दिख रहा है, कि जो ये एक्सप्रेशन दिया गया है वो पॉलिनोमियल नहीं है। तो हम लोग डायरेक्ट आंसर लिखेंगे कि इट इज़ नॉट पॉलिनोमियल। क्या लिखेंगे, इट इज़ नॉट पॉलिनोमियल, ठीक है। ये पॉलिनोमियल नहीं है और नहीं है तो इसके पीछे रीजन भी बताना है। तो it is not polynomial as the power of, as the power of t, यानी यहाँ पे जो टी दिया गया है उसका पावर क्या दिया गया है, होल नंबर नहीं है, इज नॉट होल नंबर। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है कि जो पावर होना चाहिए वो होल नंबर में होना चाहिए, ठीक है। होल नंबर क्या होता है, तो जीरो और उसके आगे जितना भी आप काउंट कर लीजिए, zero one two three four five, ये होल नंबर होता है। तो होल नंबर पावर में जो पावर है वो होल नंबर में होना चाहिए, तब जाके वो पॉलिनोमियल होगा। अब फोर्थ देखते हैं, तो फोर्थ दिया गया है y plus two upon y. तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे तो वेरिएबल एक ही दिख रहा है, ठीक है, यहाँ पे वेरिएबल एक ही दिख रहा है, लेकिन जब आप इसको यहाँ पे जो y नीचे है डिनोमिनेटर में, इसको न्यूमिनेटर में चेंज करेंगे तो कोई जब भी डिनोमिनेटर में हो और इसको न्यूमिनेटर में चेंज किया जाता है तो इसका पावर नीचे y का पावर वन दिया गया, ठीक है, और ऊपर टू है। जब इसको ऊपर भेजेंगे तो y का पावर माइनस वन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, y का पावर माइनस वन। और आप देख पा रहे हैं कि माइनस वन क्या है, होल नंबर नहीं है, इसलिए ये भी क्या हो जाएगा, जो यहाँ पे एक्सप्रेशन दिया गया है वो पॉलिनोमियल नहीं होगा। तो डायरेक्ट हम लोग यहाँ पे क्लियर कर लेते हैं और लिख लेते हैं आंसर। तो आंसर क्या लिखेंगे कि इट इज़ नॉट पॉलिनोमियल। क्या होगा, इट इज़ नॉट पॉलिनोमियल, ये भी पॉलिनोमियल नहीं होगा, ठीक है। It is not polynomial as the power of y is not whole number. तो इसके जो y दिया गया उसका पावर भी क्या हो जाएगा, होल नंबर नहीं होगा, डेट्स वाई वो क्या हो जाएगा, पॉलिनोमियल नहीं होगा, ठीक है, वो पॉलिनोमियल नहीं होगा। अब इसी तरह फिफ्थ नंबर यहाँ पे दिया गया, तो फिफ्थ नंबर में आप देख पा रहे होंगे कि वेरिएबल बहुत सारा दिया गया, यानी कि एक से अधिक वेरिएबल दिया गया। एक तो एक्स वेरिएबल हो गया, एक वाई वेरिएबल हो गया, एक टी वेरिएबल हो गया। तो ये सीधा सीधा दिख रहा है कि ये वन वेरिएबल का पॉलिनोमियल नहीं है। तो इसका हम लोग आंसर लिखेंगे कि it is not polynomial in one variable. तो ये वन वेरिएबल का पॉलिनोमियल नहीं है बिकॉज, क्योंकि it is of three variable. ये कितने वेरिएबल का है, तो थ्री वेरिएबल का दिया गया। और वेरिएबल यहाँ पे क्या क्या है, तो एक एक्स दिया गया है, एक वाई दिया गया है और एक टी दिया गया है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो इस तरह से इसका Solution करना था। तो आज के लिए इतना ही। आज का वीडियो यहीं पर समाप्त हुआ। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।